बाल दिन ब दिन झड़ते जा रहे हैं। महंगे से महंगे शैम्पू भी काम नहीं कर रहे अब बालों पर। इस तरह तो मैं बहुत ही जल्दी गंजी हो जाऊंगी। हेलो दोस्तों, welcome to tips and knowledge YouTube channel. बालों में हाथ लगाते ही बालों के गुच्छे हाथ में आ जाते हैं। कोम करते वक्त कंघी बालों से बढ़ जाती है। अब तो बाल बनाते वक्त भी डर लगता है कि बाल झड़ने न शुरू हो जाएं। तो आपके साथ भी ऐसा ही हो रहा है तो अब करें क्या? तो सबसे पहले जी हमें अपने कमज़ोर जो बाल हो चुके हैं उन्हें मजबूत बनाना होगा और बालों को मजबूत बनाने के लिए हमें उन्हें देना होगा प्रोटीन। और प्रोटीन मिलता है जी एग से, पर बहुत से लोगों को एग की स्मेल अच्छी नहीं लगती और कुछ लोग तो एग को छूते भी नहीं हैं, तो वो अपने बालों को मजबूत कैसे करें, झड़ते हुए बालों को कैसे रोकें? Don't worry, मैं हूं ना आपके लिए। मैं आपके मनपसंद YouTube channel tips and knowledge पे लाई हूँ आपके लिए एक ऐसा ही hair oil. इस hair oil से आप विदाउट अंडे अपने बालों को मजबूत बना सकेंगे और आपके बालों में एक भीनी सी खुशबू भी आएगी। तो चलिए बनाते हैं इस hair oil को। और इस hair oil को बनाने के लिए हम यूज़ कर रहे हैं सबसे पहले कोकोनट ऑयल, दूसरे नंबर पर आलमंड ऑयल और कैस्टर ऑयल। इन सभी ऑयल का हम दो दो चम्मच यूज़ करेंगे और इसे एक पैन में डालेंगे। और लास्ट में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ fenugreek सीड्स, मतलब मेथी के दाने। आप इसमें सीधा मेथी के आप इसमें सीधा मेथी के दाने भी डाल सकते हैं। अगर मेथी के दाने नहीं हैं तो उसका पाउडर डाल लीजिए, हमें सिर्फ मेथी से मतलब है। तेल को पकाएंगे पर मीडियम फ्लेम पर, इसे हमें बॉयल नहीं करना है ताकि जो मेथी की गुडनेस है, जहाँ जो बाकी तेल डाले हैं उन सभी की गुडनेस अच्छे से मिक्स हो जाए, जिससे कि हमारे जो बाल कमज़ोर हो चुके हैं वो मजबूत हों जी। जब ये तेल गर्म हो जाएगा इसे हम कुछ समय के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे जी। अब जी हमारा तेल बन चुका है, इसे हम अपने बालों में लगाएंगे। आपको अपने बालों की हर एक जड़ में इसे अच्छे से लगाना है, रूट से लेके स्कैल्प तक अच्छे से मसाज कीजिए। पर अगर आप 15 से 20 मिनट अपने फिंगर टिप से अपने बालों में मसाज करेंगे तो इससे आपका ब्लड सर्कल तेज़ होता है इससे आपका तेल हर एक जड़ में अच्छे से जाएगा, जिससे कि आपके बाल जो कमज़ोर हो चुके हैं, जो टूटे जा रहे हैं, वो नहीं होंगे। क्योंकि जो हमने तेल इसमें ऐड किए हैं, उन सब में आपको विटामिन ए, सी और ई मिलेगा। गर्मियों में जिनके बालों में इचीनेस की प्रॉब्लम होती है, फंगस की प्रॉब्लम होती है, वो सब इस हेयर ऑयल से जाएंगे, क्योंकि मेथी में आपको भरपूर मात्रा में प्रोटीन और मिनरल्स मिलते हैं जी। तो इसमें भर भर के डले हुए हैं। तो आपका ये तेल बना हुआ है, इसे आपको लगाना है और लगाने के बाद अच्छी सी मसाज करनी है और मसाज करने के बाद आपको ये ओवरनाइट के लिए रख के छोड़ देना है। तो अगली सुबह आपको नॉर्मल वाटर से अपने बालों को धोना है। उसके बाद आप केमिकली फ्री शैम्पू और कंडीशनर यूज़ कीजिए। उसकी भी दोस्तों मैंने एक अलग से वीडियो बनाई हुई है कि अगर आप महंगे महंगे शैम्पू यूज़ करके थक चुके हैं, कोई काम नहीं कर रहे हैं, तो आप वो केमिकली फ्री शैम्पू और कंडीशनर घर पे बनाइए। आपके बालों में आप फ़र्क खुद ब खुद देखेंगे फ़र्स्ट टाइम में ही कि बाल आपके नहाते वक्त कितने कम झड़ रहे हैं। तो दोस्तों इस हेयर ऑयल को ट्राई कीजिए, हर दो दिन के बाद इस तेल को लगाइए। वन वीक के अंदर ही आपको फ़र्क दिखना शुरू हो जाएगा कि नहाते वक्त बाल नहीं टूटते, कंघी में अब ज़्यादा बाल नहीं आते। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। आपके कमेंट आते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है जी। इसी के साथ प्लीज़ मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए। तो मिलती हूँ जी मैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। मिलते हैं जी फिर से, bye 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 bye.
Audio Jungle.